रात हाई कोट का कल ओर्डर आया कि देश के लोग जो हैं वो प्रधानमंत्री जी की एजुकेशनल कॉलिफिकेशन्स के बारे में जानकारी नहीं ले सकतें इससे पूरा देश एक तरह से स्थब्ध है क्योंकि हम लोग जनतंत्र में रहते हैं और जनतंत्र के अंदर तो किसी का भी कम पढ़ा लिखा कोई गुनाह नहीं है किसी का भी अनपढ होना कोई गुनाह नहीं है कोई पाप नहीं है हमारे देश में इतनी गरीबी है अपने घर की परिस्थितियों की वज़े से अपने घर की हालात की वज़े से बहुत लोग ऐसे हैं जो नहीं पड़ पाते हैं जिनको पूरी अच्छी चन्हीं मिल पाती मैंने ये जानकारी क्यों मांगी हमारे देश को आजाद हुए 75 साल हो गए इन 75 सालों में देश उतनी तरक्की नहीं कर पाया जितनी तरक्की करनी चाहिए थी आज लोगों में बहुत जादा बेचैनी हैं लोग बहुत तेजी से तरक्की चाहते हैं हम 21 सदी में रह रहे हैं 21 सदी का भारत 21 सदी का युवा बहुत एस्पिरेशनल है वो बहुत तेजी से तरक्की चाहता है रोजगार चाहता है महिंगाई से छुटकारा चाहता है वो कि देश के प्रधानमंत्री का पढ़ा लिखा होना बहुत जरूरी है। पर जब हम देखते हैं कि प्रधानमंत्री मोधी जी के हर दूसरे तीसरे दिन कुछ ऐसे बयान आते हैं जो देश को विचलित कर देते हैं। जैसे एक उनका बयान आया कि नाली में से जो गैस निकलती है उस गैस से चाई बनाई जा सकती है मतलब उस गैस को एनरजी के रूप में इस्तेमाल करके उससे चाई बनाई जा सकती है। कोई भी जानकार आदमी पढ़ा लिखा आदमी इस किसम की बात नहीं करेगा एक उनका बयान आया कि अगर किसी दिन बारिश हो रही है और बादल हैं तो बादलों के पीछे हवाई जाज जो है उसको राडार नहीं पकड़ पाएगा ये तो जिसने भी सुना उसे ही लगा कि ये क्या बात कर रहे हैं आर्मी के लोगों ने फॉज के लोगों ने एर फोर्स के लोगों ने बच्चों ने पढ़ने वाले बच्चों ने युवाओं ने जब ये बात सुनी तो ने बड़ा अटपटा सा लगा उससे ऐसे लगता है कि उनका विज्ञान के बारे में, साइंस के बारे में कितनी कम जानकारी है Canada गए वो Canada में उन्होंने कुछ वो कहनी की कोशिश कर रहे थे A प्लस B स्कॉयर, होल स्कॉयर, ब्रैकेट स्कॉयर लेकिन वो क्या कहना चाह रहे थे किसी को समझ नहीं आया पूरी दुनिया उस टाइम प्रधानमंत्री जी को देख रही थी पूरी दुनिया के सामने देशवासी एक तरह से बड़े embarrassing feel कर रहे थे एक और में देख रहा था प्रधानमंत्री मोदी जी बच्चों को address कर रहे है बच्चों को वो बता रहे थे कि कैसे climate change जो है वो ऐसा कुछ नहीं है कोई climate change नहीं है अब climate change global climate change global warming जो है यह एक बहुत बड़ा सक्ते है यह पूरी दुनिया मानती है पूरी दुनिया के अंदर इस पर खूब काम चल रहा है अगर हमारे देश के प्रधानमंत्री ऐसी बात करेंगे कि climate change कुछ नहीं है global warming कुछ नहीं है तो फिर तो उसके उपर हम action भी कैसे ले पाएंगे और मैं देख रहा था उसमें जो बच्चे सुन रहे थे वो दभी जबान में हस रहे थे ऐसे में यह संदे होता है और यह प्रश्ण उठता है कि क्या हमारे देश के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे हैं और कितने पढ़े लिखे हैं प्रधानमंत्री जी के कुछ वीडियो हमने देखे एक भाशन में वो कह रहे हैं कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं गाओं के स्कूल गया था, उससे जादा मेरी कोई पढ़ाई नहीं हुई है प्रधानमंत्री का पढ़ा लिखा होना क्यों जरूरी है प्रधानमंत्री को एक ही दिनों में सेकड़ो फैंसले लेने होते है विज्ञान से संबंदित, अर्थविवस्था से संबंदित अगर प्रधानमंत्री पढ़े लिखे नहीं होंगे तो ये अफसर आके तरह तरह के किसम किसम के लोग आके उनको बहला के कहीं भी दस्खत करवा के ले जाएंगे कहीं भी कुछ भी पास करवा के ले जाएंगे। लागू किया गया, GST बहुत अच्छा कॉंसेप्ट था, लेकिन जिस तरह से लागू किया गया, इसने पूरी अर्थवेवस्था का बिड़ा गर्थ कर दिया आज, अगर पड़े लिखे प्रधान मंतरी होते तो GST ठीक से देश के अंदर लागू होता, किसानों के तीन काले क कानून लागू किये गए, जिस तरह से वो कानून लाए गए बिना लोगों से पूछे बिना बातचीत किये, यह समझ में नहीं आता कि किसने जाके प्रधान मंतरी जी के कान भरे और उन्होंने वो कानून पास कर दिया, अंत पंत में एक साल के बाद वो तीनों कानून बंद कर दिये गए, देश की अबादी एक तरफ बढ़ रही है, स्कूल तो बढ़ने चाहिए थे, लेकिन साथ हजार स्कूल बंद कर दिये गए, इसका मतलब देश में शिक्षा को तवजू नी दी जारी, जो तवजू दी जानी चाहिए, एक अनपढ़ देश कैसे तरक्क करेगा, हाइकोर्ट के ओडर ने प्रधानमंत्री जी की शिक्षा को लेके जो संशय था वो और बढ़ा दिया है, इस बात का लोगों को जवाब नहीं मिल पाया, कि प्रधानमंत्री जी कितने पढ़े लिखे हैं, कुछ डिगरी इधर उदर एक दिन अमिद्शा जी ने भी प्रेस कांफरेंस करके कुछ वर्ष पहले डिगरी दिखाई थी, अगर डिगरी है और वो सही है, तो डिगरी दिखाई क्यों दिल दे क्यों नहीं जा रही, गुजरात विश्व विद्याले अदिली विश्व विद्याले डिगरी क्यों नहीं दे रहे, उनकी जानकारी क्य क्यों नहीं दे रहे पदान कर दो कि एक हो सकता इसलिए नहीं हुझा है कि मैं क्यूंँदूं मेरी दिजूतरी मांगती है यह कौन होते हैं कि इनकी था क्या पर आखकर इभड़न कर दो क्या लेकिंग पर जनततर के अंदर इस तरह के order के बाद बहुत सारे अफवाहों का बाजार गारा में बहुत सारे प्रश्न खड़े हो रहे हैं और यह नहीं समझ में आता कि अगर प्रधान मंत्री जी दिल्ली विश्व विद्याले से पढ़े गुजरात विश्व विश्व विद्याले से पढ़े तो गुजरात विश्व है मेरे सामने कि क्या 21 सदी के भारत के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे होने चाहिए डज इंडिया नीड एन एजुकेटेड पी एम आप अगर कोई कंपनी चलाते हैं और अपनी के कोई प्रशन होगा यह एक इंप्रश्न है सारे देश के सामने एहम प्रशन है आज भारत है को बहुत जबरदसत तर debated के से तरक्की कर सकता है कि सदी का भारत क्या सदी के भारत के प्रधानमंत्री पड़े लिखके होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए ये प्रश्ण है और ये एक बहुत एहम प्रश्ण है थैंक्यो